दिल्ली विधान सबाचुनाव के पहले केंद्रिस सरकार ने बड़ा कदम उठाते हुए यहां की अवैत कॉलोनियों में रहने वाले लोकों की रजिस्ट्री शुरू कर दी है शुकरवार को केंद्रिस शहरी विकास मंत्री हर्दीप सिंग पूरी ने 20 लोगों को रजिस्ट्री के कागजात सौपे वही दिले के उपमोके मंत्री मनीश सिसोधिया ने केंद्रिस सरकार पर दिल्ली वालों के साथ में धोका करने का आरोप लगाते हुए रजिस्ट्री के कागजातों को फर्जी बताया है दिल्ली की कच्ची कोलोनियों में घर बनाकर रहने वाले लाखों लोगों के लिए शुक्रुआर का दिन खुश्यों वाला था केंद्रि मंत्री हरदीप सिंग पुरी ने एक कारकरम में इन कोलोनियों के 20 पाशंदों को खुद उनके घर की रजिस्ट्री के कागजात सौंपे इस मौके पर उन्होंने दावा किया कि 6 महिने में कच्ची कोलोनियों में रहने वाले सभी लोगों को रिजिस्ट्री के कागजात सौंप दिये जाएंगे पहले 20 को और आने वाले दिनों में इन मल्टिप्लायर्स अफ दिस बड़ी तेजी से मिलेंगे इस मौके पर घर की रेजिस्ट्री के कागजात पाने वाले लोग भी काफिक कुछ नजर आए और उन्होंने इस काम के लिए गेंदर सरकार के प्रतिया भार भी जताया दूसरी और दिल्ली की आम आदमी पार्टी सरकार अभी भी केंदर सरकार के इस कदम को धोका बता रही है दिल्ली के उपमुक्यमंत्री मनीश स्वादिया का दावा है कि लोगों को रेजिस्ट्री के नाम पर फर्जी कागजात दिये जा रहे हैं पार्टी का दावा है कि आम आदमी पार्टी चुनावी पाइदे के लिए जूट बोलकर दिल्ली वालों को बरगलाने की कोशिश कर रही है जूट बोल रहे हैं गुम्रा कर रहे हैं डिस्करेज कर रहे हैं लोगों को वहां जाके बोल रहे हैं ये सब नाटक है ये नाटक है ये रेजिस्ट्री मिलना ये नाटक है की शुरुआत हो जाने से दिल्ली की बड़ी आबादी को जल्द ही राहत मिलने की उमीद बन गई है बीस लोगों को पहले फेस में रेजिट्री पोवाइट की गई है यहापर यह एक सिम्बोलिक है लेकिन अभी आने वाले समय में हाजारों रेजिट्रियां लोगों तक पहुचाए जाएंगी बीडियों लिख कमकर शोर के साथ सहीद आमिरुसाइब लियूस्टेशन दिल्ट